नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज बात करने वाला हूं Tata Neu pay later service के बारे में। कैसे आप अकाउंट बना सकते हैं, कैसे आप वहां पर जो Pay Later service होती है वहां पे जो क्रेडिट लिमिट मिलती है, और अभी Tata Pay Later करके सर्विस लॉन्च हुई है टाटा न्यू ऐप में, तो उसको कैसे आप अकाउंट बनाना है, आपको कहां पर जा करके क्या आपको करना है, क्या चीज़ आपको वहाँ पर डॉक्यूमेंट्स देना होगा, वो सब इस इस वीडियो में बात करने वाला हूँ डिटेल में। वीडियो पहली बार देखे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब। यहाँ पर स्क्रीन देखिए, उससे पहले आपको बता दूँ कि जो ये अपडेट है वो मोहित के एक सब्सक्राइबर भाई ने भेजा है, तो सबसे पहले तो उन सब्सक्राइबर भाई को बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। और आप लोग भी कोई चीज़ शेयर करते हैं, कमेंट करते हैं, तो उसका भी बहुत बहुत शुक्रिया, जिसकी वजह से हम वीडियो बना पाते हैं। देखिए, पाँच हज़ार की क्रेडिट लिमिट जो है Pay Later में मिली है एक सब्सक्राइबर भाई को। उन्होंने यहाँ पे स्क्रीनशॉट शेयर किया है मोहित को। Tata Pay Later करके ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। तो ये आपको बता दूं कि अगर आपके पास टाटा न्यू ऐप है और आप यूज़ कर रहे हैं तो ये आपको होम पेज पे जाना है। होम पेज में लोन एंड कार्ड वाले सेक्शन में आपको चले जाना है और वहाँ पे जैसे ही आप जाएंगे उसके बाद आपको वहाँ पे डिटेल आपसे ले ली जाएगी, जो कि उससे पहले आपको सिलेक्ट करना है। देखिए, क्रेडिट कार्ड, पर्सनल लोन और Tata Pay Later, इस तरह से ऑप्शन दिख रहा होगा, उस पर आपको क्लिक करना है Tata Pay Later पे। Tata Pay Later पे करेंगे तो वहाँ पे देखिए buy clothing pay next month, यानी कि आप कुछ वहाँ पे जो लिमिट मिलेगी उसको आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप उसी ऐप में ही यूज़ कर पाएंगे। रिचार्ज वगैरह और आपको कपड़े वगैरह खरीदने हैं या इलेक्ट्रॉनिक्स का कुछ खरीदना है, तो अगर आपको यूज़ करना है तो उसी ऐप में आप इस सर्विस को यानी कि Pay Later service को यूज़ कर पाएंगे। इंस्टेंट एक्टिवेशन आपको मिल जाएगा इसमें, नो हिडन चार्जेस और एक्सप्रेस चेकआउट, उस पर आपको क्लिक कर देना है, यानी कि कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद पहले स्टेप में कस्टमर आपको इन्फॉर्मेशन देना है, PAN number, date of birth और first name, middle name, last name, gender, current pin code, ये आपको देना है। वैसे मुझे लगता है कि जब ने आपने अकाउंट बनाया होगा तभी ये जो एड्रेस वगैरह है वो आपको देखने को मिल जाता है, या आप तभी डाल देते हैं तो वही वाला आप डालिए यहाँ पर भी, और हो सकता है ऑटोमेटिकली भी पिक हो जाए। कस्टमर इन्फॉर्मेशन वहाँ पे आपका क्या आप करते हैं वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। मंथली इनकम क्या है, ईमेल आईडी और टर्म एंड कंडीशन को आपको एक्सेप्ट करना है। चेक एलिजिबिलिटी आपको कर देना है। जैसे ही आप चेक एलिजिबिलिटी कर देंगे वहाँ पे देखिए जो क्रेडिट ऑफर है वो आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे इन भाई को पाँच हज़ार का क्रेडिट लिमिट मिला है। Instant activation, no hidden charges, express checkout, तो इस तरह से आपको आ जाएगा। और उसके बाद देखिए यहाँ पे प्रोसीड पे आपको क्लिक कर देना है और प्रोसीड पे आप क्लिक कर देंगे तो उसके बाद आपको जो ऑफर है, जो यहाँ पे आप देख रहे होंगे Tata Pay Later वाला सेक्शन है, वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी लिमिट और उसके बाद आप यूज़ कर पाएंगे इसी ऐप में। जो भी सर्विस आपको देखने को मिलती है टाटा न्यू ऐप अगर आपने यूज़ किया तो आपको पता होगा। वहीं पर ये जो Pay Later service है या क्रेडिट लिमिट जो आप कह रहे हैं या आपने अभी देखा, वो आप वहीं ऐप में ही यूज़ कर पाएंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आपको लगता है कि मैंने कुछ ऐसा है जो इस ऐप के बारे में या Pay Later service के बारे में जो अभी ये है नहीं बताया है तो आप कमेंट कर दीजिए डिटेल में, ताकि मुझे पता चले, लोगों को भी पता चले। आप अगर क्रेडिट कार्ड लेना चाहते हैं तो आपको ये भी बताना चाहूँगा कि इंस्टेंट अप्रूवल क्रेडिट कार्ड के लिंक्स आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर के आप अप्लाई कर सकते हैं। At the rate Sharda Times नाम से Instagram अकाउंट है, वहाँ पर भी आ सकते हैं, वहाँ पर भी आपसे बातचीत हो सकती है। Sharda Times ब्लॉग्स के नाम से एक चैनल और है, वहाँ पर आपको ब्लॉग देखने को मिल जाता है, तो वो भी चैनल आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।